नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि किसानों ने कैसे Kangana Ranaut की गाड़ी को रोककर उनसे मंगवाई माफी। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करके अंत तक जरूर बने रहें। अपने बयानों के कारण विवादों में घिरी रहने वाली अभिनेत्री Kangana Ranaut के काफिले को रूपनगर में किसानों ने रोक लिया। किसान जमकर नारेबाजी कर रहे थे। कहा जा रहा है कि जब तक वह माफी नहीं मांगी तो उन्हें जाने नहीं दिया गया। अपने बयानों के कारण विवादों में घिरी रहने वाली फिल्म अभिनेत्री Kangana Ranaut के काफिले को रूपनगर में किसानों ने रोक लिया है। किसान जमकर नारेबाजी कर रहे हैं। आपको बता दें, कुछ दिन पहले Kangana Ranaut ने किसानों के खिलाफ कुछ ऐसी बातें कही जिसके कारण कई लोग नाराज हो गए थे और आज इसी नाराजगी को पेश करते हुए कई किसान Kangana Ranaut की गाड़ी के आगे जुट खड़े हुए। अपने बयानों को लेकर चर्चाओं में बनी रहने वाली फिल्म अभिनेत्री पद्मश्री Kangana Ranaut के काफिले को किसानों ने रूपनगर कीरतपुर साहिब मार्ग पर बुंगा साहिब के निकट रोक लिया। किसान कंगना की गाड़ियों के काफिले के आगे नारेबाजी कर रहे थे। किसानों का कहना था कि जब तक कंगना किसानों और पंजाबियों पर दिए गए बयानों को लेकर माफी नहीं मांगती हैं तो वो उन्हें जाने नहीं देंगे। पहले तो कंगना गाड़ी में बैठकर भीड़ को देखते ही देखते वीडियो बनाते हुए बयान दे रही थी, लेकिन जब उनको लगा कि अब कुछ नहीं होगा तो एक्ट्रेस ने गाड़ी से निकलकर किसानों से माफी मांगी। कंगना ने कार का शीशा खोलकर वहां मौजूद महिलाओं से भी माफी मांगी। आपको बता दें, लोगों की भारी भीड़ जमा होने पर मौके पर बड़ी संख्या में पुलिस बल भी पहुंच गया है, लेकिन किसानों की बढ़ती संख्या के कारण जब कंगना को लगा कि वह अब नाकामयाब साबित हो रही हैं, तो उन्होंने कार से उतरकर लोगों से खुद ही माफी मांग ली। सो गाइज, आप इस घटना पर क्या प्रतिक्रिया देना चाहेंगे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही ऐसे और भी लेटेस्ट वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।